omshanti, आप सबको स्वागत है। आज हम 11 सितंबर की ईश्वर में पहुँच चुके हैं। एक होती है आग जिससे आप सच्ची में जल सकते हो, और एक होती है आग जिसमें आज सारी दुनिया जल रही है। वो है चिंताओं की आग, सोच की आग, क्या होगा, कैसे होगा, कब होगा, समस्याएँ। तो परमात्मा आज हमें इन दोनों आगों के बारे में बताते हैं और इनसे बचना कैसे उसको समझाते हैं। अनेक प्रकार की आग से बचने और सर्व को बचाने वाले सच्चे रहम दिल भवा। पहले खुद को बचाना कि अगर हम खुद ही आग में जल रहे होंगे, क्या होगा, कैसे होगा, कौन करेगा, तो हम वही अग्नि को औरों के अंदर भी फैला देंगे, वो चिंताओं को हम औरों के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे। इसको कहते हैं आग फैलाना। तो पहले खुद भी अनरेस्ट में हैं, औरों को भी हमने अनरेस्ट में डाल दिया। खुद ही हम परेशान हैं, औरों को भी हमने परेशानी में डाल दिया। तो आज का मानव अनेक प्रकार की आग में जल रहा है और अनेक प्रकार के दुख, चिंताएँ, समस्याएँ, भिन्न भिन्न प्रकार की यह चोट जो आत्माओं को लगती है। देखा जाए तो हमें फिजिकल चोट्स तो लगती रहती हैं, कहीं ना कहीं चलते फिरते कहीं ना कहीं अगर ठोकर खा ली तो लग गई, लेकिन वो ठीक भी हो जाती थोड़ी देर में। लेकिन ये जो चोटें हैं जो कि मन को लगती हैं, कभी किसी से धोखा मिल जाता है, किसी अच्छे जान पहचान वाले से धोखा मिल जाता है, कभी संबंधी से धोखा मिल जाता है, कभी साथी से धोखा मिल जाता है, कभी कोई चीटिंग कर लेता है, कभी कोई गलत कर देता है आपके साथ में, तो ये चोट लगती रहती है, समस्याएं आती रहती हैं। ये अग्नि, यह अग्नि जीते हुए जलने का अनुभव कराती है कि हम जी रहे हैं लेकिन हम चिंताओं में जल रहे हैं, परेशानियों में जल रहे हैं, ऐसा लगता है कि हम जी ही नहीं रहे हैं। तो इसलिए कहा जाता है ना कि कलयुग क्या है, नर्क क्या है, एक अग्नि है। तो लोग सच्ची में सोचते हैं कि हाँ वहाँ पे जाके कोई किसी को कढ़ाई में डाल करके उसको जला रहा होता है। नहीं, कढ़ाई में जलाने वाली बात नहीं होती वहाँ पर। लेकिन अग्नि कौन सी अग्नि है? जिसमें चिंताओं की अग्नि है, परेशानियों की अग्नि है। क्या होगा, बच्चे ने मेरे साथ में ऐसे क्यों किया, मेरे भाई ने मेरे को क्यों ऐसे किया, मेरी बेटी ने मेरे के साथ में ऐसे क्यों किया, मेरे बेटे ने ऐसे मेरे साथ क्यों किया, मेरी सारी प्रॉपर्टी क्यों हड़प ली। ये सारी जो चीज़ें आ रही हैं ये है कलयुग की अग्नि। तो परमात्मा कहते हैं लेकिन आप ऐसे जीवन से निकल श्रेष्ठ जीवन में आ गए, आप शीतल सागर के कंठे पर बैठे हो। जब हमें सेवन डेज का कोर्स मिलता है, जब हम सेवन डेज का कोर्स करते हैं, तब हमें अपने पूर्व जन्मों के बारे में सारा पता चल जाता है, हमें सारे सृष्टि का चक्कर पता चल जाता है, सारे विश्व की आत्माओं की कंडीशंस के बारे में पता चल जाती है, दुनिया में आगे क्या होने वाला है उसके बारे में पता चलता है। उसके हिसाब से हम डिटैच होकर के इसमें पार्ट बजाते हैं अपना, मतलब कि हम अपना एक्टिंग करते हैं डिटैच होकर के। क्योंकि जब अंत का समय आता है मूवी का तो हर एक्टर को रिटायरमेंट में जाना पड़ता है, लेकिन आज सारे लोग रिटायरमेंट जाने के लिए तैयार नहीं है, है ना। आज हर कोई अपने से अटैच्ड है, लोगों से अटैच्ड है, चीज़ों से अटैच्ड है, धन संपत्ति से अटैच्ड है, तो वो ऐसे बैठे हुए हैं जैसे कि ये सब कुछ हमारा है, हमारे पास ही रहेगा ज़िंदगी भर के लिए, इसलिए उनको डिटैचमेंट नहीं आती है। लेकिन जब परमात्मा धरती पर आते हैं और कहते हैं कि बच्चे अब जाने का समय हो गया है, जब हम वो ज्ञान सुनते हैं सेवन डेज के कोर्स में, तब लगता है कि भैया हाँ अब तो भैया जाने का समय हो गया, अब डिटैचमेंट में रहो, दाल रोटी खाओ, प्रभु के गुण गाओ और जितना है उसमें संतुष्ट रहो और आगे बढ़ते चलो।
फिर परमात्मा कहते हैं, ये शीतलता तो आपने महसूस कर ली है, क्योंकि ये सारे राज आपको पता चल गए क्यों ना आप और को बताओ? तो अतीन्द्रिय सुख शांति की प्राप्ति में समाये हुए हो। हमें इंद्रियों का सुख लेने की इच्छा अब कम हो जाती है। अब हमें परमात्मा के अति इंद्रिय सुख, जो कि इन इंद्रियों के सुख से और भी परे है, जो कि आत्मा का सुख है, ये छठी इंद्रिय का सुख जो आत्मा महसूस करती है। अभी तक आत्मा कलयुग में पाँच कर्मेंद्रियों के द्वारा सुख अनुभव करने की कोशिश कर रही है, चीज़ें खरीद करके, खा पी करके, लगा करके, पहन करके, खरीद करके, बना करके, तो वो हो गई इंद्रिय सुख। लेकिन परमात्मा कहते हैं इंद्रिय सुख बहुत जल्दी खत्म होने वाला है, क्योंकि कलयुग का अंत का समय है तो इंद्रिय सुख तो खत्म होते जाएँगे, है ना। Means of pleasure, means of satisfaction, means of comfort खत्म होते जाएँगे आस्ते आस्ते। तो फिर उस समय क्या चीज़ काम आएगी? अति इंद्रिय सुख। तो क्यों ना हम हर दिन meditation करके हम उस अति इंद्रिय सुख को अनुभव करें। तो अतीन्द्रिय सुख शांति की प्राप्ति में समाये हुए हो। तो रहमदिल बन अन्य आत्मा को भी अनेक प्रकार की आग से बचाओ। जैसे हम बच गए हैं और बच रहे हैं, हर दिन और कई आत्मा को चिंताओं की आग लगी हुई है, उनको भी आप ऐसे बचाओ। गली गली में ज्ञान स्थान बनाकर सबको ठिकाना दो। गली गली में ज्ञान स्थान बनाकर, मतलब कि आपका अगर घर है तो आप अपने घर में किसी एक कमरे को परमात्मा की सेवा के लिए गीता पाठशाला बोलें या आप meditation सेंटर बोलें, उसके लिए आप उसको जब आप यूज़ करते हैं तो आजू बाजू वाले के जो लोग हैं, जो गली मोहल्ले के लोग हैं, उनका भला होना शुरू हो जाता है, उनको ठिकाना मिलना शुरू होता है। और परमात्मा क्या चाहते हैं कि जब परमात्मा रेवलेशंस करते हैं कि मैं आ गया हूँ, अब अंत का समय चल रहा है, अब वापस जाने का समय आ गया है, वो दुनिया लाल दुनिया जैसी दिखती है जहाँ पे तुम रहा करते थे, तुम्हारे चौरासी जन्म पूरे हो चुके हैं, अब चक्कर खत्म हो चुका है, वापस आने का समय आ गया है। तो परमात्मा कहते हैं कि ये तुम सबको बताओ, क्योंकि मैं जब आ गया हूँ तो मैं संदेश, आखिरी संदेश लेके आता हूँ, मैं आखिरी पैगंबर बन के आता हूँ और मैं खुद खुद आ, खुदा, मैं खुद आता हूँ। और उसके बाद में कोई पैगंबर की जरूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि सारे पैगंबर जब फेल हो जाते हैं तो मुझे खुद आना पड़ता है, इसलिए खुदा कहते हैं मुझे। तो जब मैं आता हूँ, जब सबको मैं मैसेज देता हूँ और फिर परमात्मा कहते हैं कि तुम सबको ठिकाना दो कि भैया तुम अपनी जगह को भगवान की सेवा के लिए यूज़ करो और वहाँ पे जो भी लोग आते हैं उनको परमात्मा से जोड़ते जाओ, उनको ठिकाना दो। तो ये सब कुछ हमें सिखाया जाता है brahmakumaris इसमें। लास्ट का समय चल रहा है, रेवलेशंस का समय चल रहा है, अंतिम समय चल रहा है, कयामत का समय चल रहा है। इस समय हमें परमात्मा से जुड़ करके, परमात्मा से जोड़ करके, जुड़ करके पहले और फिर औरों को जोड़ करके परमात्मा से सबको मुक्ति का रास्ता दिखाना है। omshanti इसके साथ।